Hello good morning class. Last class में हमने एम्पियर्स लॉ कर लिया था। एम्पियर्स लॉ की एप्लीकेशन हो गई थी। अब नेक्स्ट आगे चलते हैं मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म में। तो एक जब चार्जेस मूव कर रहे हो और उनके ऊपर कोई मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर दिया जाए तो उनके साथ क्या होगा? वो अपनी डायरेक्शन चेंज करेंगे, रुक जाएंगे, वेलोसिटी चेंज होगी, नहीं होगी, क्या सब कुछ होगा, वो सब हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं। ऑलराइट, इससे पहले एक चीज़ देखिए आपके पास, जब आपके पास, अ, हमने ओरेस्टेड लॉ किया था तो वहाँ पे उसने क्या बोला था कि जब एक करंट कैरिंग वायर के पास एक कंपास नीडल रखी जाती है तो करंट की वजह से कंपास नीडल डिफ्लेक्ट हो रही थी, जिसका रीज़न उसने क्या बताया था कि इस करंट कैरिंग वायर ने अपने आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस किया होगा और वो मैग्नेटिक फील्ड हमने बारी बारी से बायोट सावर्ट्स लॉ से भी निकाला है और एम्पियर्स लॉ से भी निकाला है। ओके, तो यहाँ से ये निकल के आया था कि एक मैग्नेटिक फील्ड एक करंट कैरिंग वायर की वजह से प्रोड्यूस हो रहा है, मतलब करंट की वजह से प्रोड्यूस हो रहा है। करंट नहीं था तो मैग्नेटिक फील्ड नहीं था, करंट है तो मैग्नेटिक फील्ड है। तो मतलब current is the source of magnetic field, क्या ऐसा बोल सकते हैं? करंट मैग्नेटिक फील्ड का सोर्स है। थोड़ा सा और डीप में जाते हैं कि करंट किस वजह से होता है, तो आप देखेंगे कि करंट जो होता है वो चार्जेस के फ्लो की वजह से होता है, है ना। इलेक्ट्रिक करंट जो होता है चार्जेस के किसी एक डायरेक्शन में फ्लो की वजह से आता है। इसका मतलब चार्जेस के फ्लो की वजह से करंट आया और करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड आया। तो अल्टीमेटली हम ये बोल सकते हैं कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो चार्जेस के मूव करने से आया होगा। ऑलराइट, क्योंकि हम मैग्नेटोस्टेट पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे भी डीसी करंट की बात हो रही है, आगे एसी करंट में भी चार्जेस मूव तो करेंगे ही आपके पास, तो चार्जेस के मूव करने की वजह से मैग्नेटिक फील्ड आता है। तो कोई आपसे पूछे what is the source of magnetic field, तो आप बोल सकते हैं एक moving charge is the source of magnetic field. तो थोड़ा सा मैं इधर लिख रहा हूँ। <coughs> अगर मैं चार्ज की बात करूँ, अगर चार्ज खाली रेस्ट पे है, रुका हुआ है, जैसा इलेक्ट्रोस्टैट में पढ़ा था, जब चार्ज रेस्ट पे है इलेक्ट्रोस्टैट में हमने सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ा था, वहाँ पर कोई भी मैग्नेटिक फील्ड की बात नहीं हुई थी। तो जब चार्ज रेस्ट पे होता है तो इसके पास सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, इसके पास कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं होता है। ऑलराइट, अगर मैं बात करूँ मूविंग चार्ज की, अगर मैं बात करूँ मूविंग चार्ज की और वो भी यूनिफॉर्म मोशन में, यूनिफॉर्म मोशन का मतलब कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है, तो इसके पास both electric field as well as magnetic field होगा। ठीक है, एक चार्ज है और मूव कर रहा है तो चार्ज है ना, अगर चार्ज है तो इलेक्ट्रिक फील्ड जरूर होगा। तो बेशक से वो मूविंग हो चाहे वो रुका हो, इलेक्ट्रिक फील्ड जरूर होगा अगर चार्ज है तो। तो मूविंग चार्ज है तो उसके पास इलेक्ट्रिक फील्ड भी होगा और मैग्नेटिक फील्ड भी होगा, क्योंकि मूविंग चार्ज की वजह से यहाँ पे हम बिल्कुल निकाल चुके हैं लास्ट लेक्चर्स में। इसके बाद चार्ज अब की बार मूविंग तो है, पर नॉन यूनिफॉर्म मोशन में। चार्ज मूविंग तो है पर नॉन यूनिफॉर्म मोशन में है, और इसी मोशन को आप एसेलरेटेड मोशन भी बोल सकते हैं क्योंकि टाइम के साथ आपके पास वेलोसिटी वगैरह चेंज हो रही है। ओके, इक्वली चेंज नहीं हो रही है आपके पास। तो एसेलरेटेड मोशन ऑफ चार्जेस क्या प्रोड्यूस करता है? ये इलेक्ट्रिक फील्ड भी प्रोड्यूस करता है, ये मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस करता है, और ये उनको मूव भी करवाता है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड जब स्पेस में मूव करते हैं तो उन्हीं से मिलती बनती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो कोई आपसे पूछे what is the source of electromagnetic wave, तो एक ऑसिलेटरी चार्ज या एसेलरेटेड मोशन में चार्ज जो होगा वो सोर्स होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का। कोई मैग्नेटिक फील्ड का सोर्स पूछे तो मूविंग चार्ज होता है, मूविंग चार्ज कैसा भी हो, ठीक है। इसके बाद आपसे पूछा जाए कि एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, उसकी वजह से क्या होगा? आपके पास करंट कैरिंग कंडक्टर है तो इसकी वजह से क्या होगा? तो इसकी वजह से सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड होता है, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होता है, ठीक है। एक वायर है, करंट जा रहा है, तो इसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड तो निकालना सीख चुके हैं हम, ये डायरेक्शन होती है। तो अब बात आती है कि इसके पास इलेक्ट्रिक फील्ड क्यों नहीं है। इसके आसपास इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होता, बस मैग्नेटिक फील्ड होता है। तो क्वेश्चन ये उठता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्यों नहीं है, चार्जेस के मूव करने की वजह से करंट बनता है। पर आप ध्यान दीजिए, जब किसी कंडक्टर के अंदर चार्जेस मूव कर रहे होते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो की वजह से करंट बनता है <coughs> या चार्जेस के फ्लो की वजह से करंट बनता है। तो इलेक्ट्रॉन का इस तरफ जाना या बोल लो पॉजिटिव चार्ज का उस तरफ जाना, इस तरीके से बोलते हैं ना। <coughs> पर एक्चुअली में इलेक्ट्रॉन्स बेशक इस तरफ गए हो, है तो वायर के अंदर, और वायर के अंदर देखें तो इस टोटल वायर के ऊपर नेट चार्ज की अगर मैं बात करूं तो जितने प्रोटॉन है उतने ही इलेक्ट्रॉन हैं, जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना ही नेगेटिव चार्ज है, तो ओवरऑल आपके पास चार्ज इसके ऊपर जीरो है। तो चार्ज है ही नहीं, चार्ज अंदर मूव जरूर कर रहे हैं पर इक्वल अमाउंट में है, जितने पॉजिटिव है उतने नेगेटिव है, तो ओवरऑल नेट चार्ज आपके इस सिस्टम के ऊपर जीरो है। और अगर नेट चार्ज किसी पर चार्ज ही नहीं है तो इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगा। इलेक्ट्रिक फील्ड का सोर्स होता है charge, whether at rest whether in motion, charge आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड का सोर्स होता है। पर एक करंट कैरिंग कंडक्टर के पास आपके पास चार्ज ही नहीं होता है। चार्ज मूव जरूर कर रहे होते हैं पर इक्वल अमाउंट में होते हैं, जितने पॉजिटिव उतने नेगेटिव। इसलिए करंट कैरिंग वायर की वजह से ओनली मैग्नेटिक फील्ड होता है उसके आसपास, उसके आसपास इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होता। हाँ, इसकी जगह एक चार्ज इलेक्ट्रॉन अकेला मूव कर रहा होता तो इसके पास बोथ इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों होते हैं। ओके, तो ये थोड़ा सा मैंने डिस्कस करना था। अब चलते हैं कि इसी मूविंग चार्ज को हम क्या कर देते हैं, एक मैग्नेटिक फील्ड में लेके चले जाते हैं और वहाँ पर देखते हैं कि किस तरीके का फोर्स वगैरह उस पर लगेगा। ओके, उससे पहले एक कंसेप्ट और जो इम्पोर्टेंट सा कह लो या वैसे ही कि only similar type of quantities interact with each other. Similar, देखते हैं क्या बोल रहा हूँ, similar type of quantities interacts with each other, interacts with each other. एक जैसी चीज, एक जैसी नेचर रखने वाली चीज़ें ही एक दूसरे से इंटरेक्ट करती है। ये नेचर का रूल है, इसको समझते हैं कैसे। ग्रेविटेशनल फील्ड जो होता है वो ग्रेविटेशनल फील्ड जी, जब दो बॉडीज़ के पास ग्रेविटेशनल फील्ड होता है तभी वे इंटरेक्ट करती हैं, ठीक है। दूसरा, एक दो बॉडीज़ के पास अगर मैग्नेटिक फील्ड हो तो मैग्नेटिक फील्ड से मैग्नेटिक फील्ड इंटरेक्ट करता है, एक जैसी चीज़ें हैं। जैसे एक मैग-, दो मैग्नेट को लेके आओ आपस में अट्रैक्ट या रिपेल करती हैं, पर आप एक मैग्नेट के पास एक प्लास्टिक का मटेरियल लेके चले जाएं या ये मार्कर लेके चले जाएं तो कोई असर नहीं पड़ रहा है। क्यों नहीं पड़ रहा है? क्योंकि एक के पास मैग्नेटिक फील्ड है, एक के पास नहीं है, तो सिमिलर नहीं हुए, ठीक है। <coughs> इसी तरीके से जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड वाली चीज़ को ही इंटरेक्ट कर पाएगा। जैसे एक चार्ज के आसपास उसका फील्ड होता है इलेक्ट्रिक फील्ड, उसमें जब दूसरा चार्ज आएगा वही उसका फोर्स एक्सपीरियंस कर सकता है। पर एक चार्ज के पास आप एक कुछ प्लास्टिक व्लास्टिक कुछ लेके जाएं तो वो उसका फोर्स एक्सपीरियंस नहीं कर सकता until it gets some charge. तो इलेक्ट्रिक फील्ड से इलेक्ट्रिक फील्ड इंटरेक्ट करता है, मैग्नेटिक फील्ड से मैग्नेटिक फील्ड, ग्रेविटेशनल फील्ड से ग्रेविटेशनल फील्ड। आगे जाके देखेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे में इंटरचेंज हो सकते हैं, तो ये भी आपस में इंटरेक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड से मैग्नेटिक फील्ड बनने लगता है, मैग्नेटिक फील्ड से इलेक्ट्रिक फील्ड बनने लगता है। ओके, now <clears throat> और भी इसमें एग्जाम्पल नेचर में ले तो आदमी से आदमी इंटरेक्ट करता है, जानवर आपस में इंटरेक्ट करते हैं, आदमी से जानवर इंटरेक्ट नहीं कर पाते और आदमी से भगवान भी इंटरेक्ट नहीं कर पाता, मतलब जिसको मानते हैं हम, है ना। तो भगवान को भी, अ, आदमी का जन्म लेके आना पड़ता है और फिर वो आदमी को समझाता है। तो इस तरीके से सिमिलर टाइप की ही चीज़ें इंटरेक्ट कर पाती है। ये नेचर का हमारे पास रूल है। और इसी को आगे देखेंगे कि अगर किसी चार्ज के पास मैग्नेटिक फील्ड है तो उसके ऊपर कोई दूसरा मैग्नेटिक फील्ड डाला जाता है तो इसका मैग्नेटिक फील्ड और उसका मैग्नेटिक फील्ड इंटरेक्ट कर सकता है। ओके, पर अगर इस चार्ज के पास अपना मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, ऐसा किस केस में था? जब चार्ज रेस्ट पे है। जब चार्ज रेस्ट पे है तो उसके पास मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा। तो चार्ज रेस्ट पे है, इसके पास अपना मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, तो अब इसके ऊपर कोई भी मैग्नेटिक फील्ड डालते रहो, इस पर कोई भी असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि इसके पास मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, बाहर वाले के पास मैग्नेटिक फील्ड है। ये सिमिलर टाइप की चीज़ें नहीं हुई, इसके पास नहीं है, इसके पास है, तो ये इंटरेक्ट नहीं करेंगे। तो only that charge is influences by the magnetic field जब चार्ज मूविंग होगा, क्योंकि मूविंग चार्ज के पास अपना फील्ड होगा, एक बाहर से फील्ड आ रहा है, दोनों सिमिलर टाइप की क्वांटिटीज़ हैं, ये आपस में इंटरेक्ट करेंगी। तो मूविंग चार्ज के ऊपर ही मैग्नेटिक फील्ड असर डाल सकता है, रेस्ट वाले चार्ज के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड कोई असर नहीं डालेगा। तो आपसे कोई पूछे कि एक चार्ज रेस्ट पे है, उस पर मैग्नेटिक फील्ड डाल दिया तो उस पर क्या फोर्स लगेगा, तो answer is force will be zero, क्योंकि रेस्ट वाले के पास अपना मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा और जब तक उसके पास फील्ड नहीं है तो वो दूसरा फील्ड उसके साथ इंटरेक्ट नहीं कर सकता है। ठीक है, <clears throat> चलिए आगे चलते हैं। अब हम निकालने जा रहे हैं फोर्स। ये एक एक नंबर में कोई पूछ ले तो पूछ ले, पर ये आपका कंसेप्ट बनाने के लिए है। <clears throat> चलो फोर्स की बात कर लेते हैं किसी मूविंग चार्ज के ऊपर मैग्नेटिक फ़ील्ड के अंदर। तो आपके पास force on a moving charge, force on a moving charge in magnetic field, ये हमारा टॉपिक का नाम है। सपोज करो एक मैग्नेटिक फ़ील्ड ऐसा बोर्ड के प्लेन में ऐसा लग रहा है, बोर्ड के प्लेन में मैग्नेटिक फ़ील्ड लग रहा है। एक चार्ज पार्टिकल किसी we velocity से एंटर कर गया किसी थीटा एंगल बनाते हुए बोर्ड के ही प्लेन में, कोप्लेनर वेक्टर से बी और वी, ठीक है। <coughs> ओके, ये चार्ज जो था इसका वो मान लिया कि क्यू चार्ज है और वो we velocity से थीटा एंगल बनाते हुए मैग्नेटिक फ़ील्ड में एंटर कर गया। बात क्लियर हुई आपको? ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपके पास मैंने एंगल क्यों लिया, क्यों जीरो डिग्री मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन में एंटर नहीं करा लिया, क्यों इससे 90 डिग्री पर एंटर नहीं करा लिया, तो वो बाद में स्पेशल केसेस हो जाएँगे। मैं एंगल को जीरो रखूंगा तो मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन में एंट्री की बात हो जाएगी, एंगल को 90 रखूंगा तो उससे परपेंडिकुलर की बात हो जाएगी, 180 रखूंगा तो एंटी पैरेलल डायरेक्शन में एंट्री की बात हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए मैंने एक जनरल सा एंगल लिया है थीटा। Now ये v जो है आपके पास एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो इसको मैं रिजोल्व कर सकता हूँ, जिस तरफ एंगल है उस तरफ इसका कोस कंपोनेंट, इसको बीच में रखते हुए इस तरफ इसका साइन कंपोनेंट, ठीक है। दो कंपोनेंट बना दिए। तो इन्होंने क्या पाया एक्सपेरिमेंटली, इन्होंने क्या पाया कि जो फोर्स होता है चार्ज के ऊपर ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई। इसके ऊपर कुछ फोर्स लगेगा, एक मूविंग चार्ज है उसके पास अपना मैग्नेटिक फील्ड होता है, एक मैग्नेटिक फील्ड ये बाहर से, मैंने एक लाइन दिखाई है, करोड़ों लाइनें हो सकती है, ठीक है। तो मूविंग चार्ज के पास अपना फील्ड, एक फील्ड बाहर से है, तो इंटरेक्ट करेंगे तो डेफिनेटली कुछ फोर्स ना होगा। इंटरेक्शन का मतलब ही फोर्स से होता है। तो इन्होंने पाया कि जो फोर्स लग रहा है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आपने कितना मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया हुआ है। जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील्ड होगा उतना ही ज़्यादा फोर्स होगा। फॉर एग्जांपल आप एक छोटी सी मैग्नेट से एक दूसरी छोटी सी मैग्नेट को उठाओ या एक बड़ी मैग्नेट से उस मैग्नेट को उठाओ, तो पता है आपको बड़ी वाली मैग्नेट ज़्यादा फोर्स लगाती है क्योंकि उसका मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। ओके, इन्होंने आल्सो ये पाया कि जो फोर्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू चार्ज के मैग्नीट्यूड के हैं। तो ये एक्सपेरिमेंटली पाया कि इन्होंने क्या किया, पहले जैसे इलेक्ट्रॉन को भेज के देख लिया, फिर प्रोटॉन को भेज के देख लिया, दोनों पे चार्ज बराबर था तो देखा फोर्स बराबर लग रहा है, बस डायरेक्शन उल्टी होगी पर फोर्स बराबर लग रहा है। फिर इन्होंने अल्फा पार्टिकल भेज के देखा, अल्फा पार्टिकल पे इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन से दुगना चार्ज होता है, अगर दुगना चार्ज है तो इन्होंने देखा उस पर फोर्स भी ज़्यादा लग रहा है। सेम वेलोसिटी वेलोसिटी सब सेम रखा, बस चार्ज डिफरेंट किया है, तो चार्ज ज़्यादा होने से फोर्स ज़्यादा लग रहा है, ये इन्होंने एक्सपेरिमेंटली फाइंड आउट किया, ठीक है। चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, चार्ज बढ़ेगा तो फोर्स बढ़ जाएगा। इन्होंने ऑल्सो ये पाया कि जो ये फोर्स है ये वेलोसिटी के इस परपेंडिकुलर कंपोनेंट पे डिपेंड करता है, इस वाले पे मैग्नेटिक फील्ड के जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट है वेलोसिटी का उस पे डिपेंड करता है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में जो कंपोनेंट है उस पे डिपेंड नहीं कर रहा है।
<coughs> तो आगे देख लेंगे इस चीज़ को कि जब डायरेक्शन में एंटर करता है तो कोई फोर्स ही नहीं लगता एक्चुअली में, ठीक है। तो इन्होंने क्या पाया कि जो वेलोसिटी का परपेंडिकुलर कंपोनेंट है मैग्नेटिक फील्ड के, उस पर डिपेंड करता है आपके पास फोर्स। इन सबको मिलाया जाए तो आपके पास बनेगा F directly proportional to Q V sine theta into में बी, ठीक है। प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटके कांस्टेंट आता है और कांस्टेंट की वैल्यू आपके पास बी बनती है, तो ये बना आपके पास F is equal to Q V B sine theta. और अगर मैं इसको वेक्टर फॉर्म में दिखाना चाहूँ तो वेक्टर फॉर्म में आपके पास बी वेक्टर और बी वेक्टर दोनों वेक्टर हैं और इनके बीच में साइन है, तो क्रॉस प्रोडक्ट हटे, वो साइन थीटा हटेगा तो क्या आएगा आपके पास, क्रॉस प्रोडक्ट। ये तो सबको पता है, बताने की जरूरत नहीं है, फर्स्ट लेक्चर यही से स्टार्ट किया था हमने। तो फोर्स की जो आपके पास फॉर्मूला आया वेक्टर फॉर्म, वो है Q into V cross B. अब इसकी डायरेक्शन की बात करें तो आपको क्रॉस प्रोडक्ट की डायरेक्शन आपको आती है निकालनी, कैसे निकालते थे, राइट हैंड की जो फिंगर्स है वो फर्स्ट वेक्टर की डायरेक्शन में करें और उनको ऐसा कर्ल करें कि वो सेकंड वेक्टर की डायरेक्शन में जाए, तो आपका जो थंब होगा वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन देगा। तो वी, वी आपके पास ये है, वी इसी को बोल रहे थे, वी की डायरेक्शन में फिंगर्स करी, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में मोड़ना है तो मैग्नेटिक फील्ड आपका इस तरफ है, तो ऐसा तो मोड़ नहीं सकते, तो ऐसा कर लो, वी की डायरेक्शन में फिंगर्स करी, मैग्नेटिक फील्ड ऊपर इस साइड है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में मोड़ा तो फोर्स लगा बाहर की तरफ, तो मैग्नेट जो फोर्स है इस चार्ज पार्टिकल जो ऐसे जा रहा है इस पर बाहर की तरफ फोर्स लग रहा है, तो ये ऐसा इधर ना जाने के बजाय ऐसा बाहर की तरफ मूव करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। तो जो फोर्स लग रहा है वो ऐसा बाहर की तरफ लग रहा है, उसको दिखा तो सकते नहीं यहाँ पे, ये बोर्ड का प्लेन है, कैसे दिखाएं ऐसे, तो ये ऐसा है, जरा ऐसे ही लगा लो, फोर्स जो है ये फोर्स है इस डायरेक्शन में, ठीक है, ऑलराइट। तो ये फोर्स समझ में आया सभी को, कैसे निकालेंगे, we cross B से। अब ध्यान देना इसके साथ में गुणा में क्यू भी हो रखा है, खाली we cross B पे डिपेंड नहीं करता फोर्स, इसके साथ में ये स्केलर क्वांटिटी भी मल्टीप्लाई है। और आप सबको पता है एक वेक्टर को अगर एक माइनस साइन से गुणा कर दिया जाए तो उसकी डायरेक्शन उल्टी हो जाती है, और अगर पॉजिटिव साइन से गुणा कर दिया जाए तो डायरेक्शन वही रहती है। तो इस क्यू को भी आपको ध्यान रखना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास एक इलेक्ट्रॉन है, वो ऐसा मूव कर रहा है we velocity से, और इस जगह पे मैग्नेटिक फील्ड ऐसा क्रॉस है, क्रॉस का मतलब है बोर्ड से अंदर की तरफ जा रहा है, तो आपसे पूछा फोर्स की डायरेक्शन निकाल दीजिए, तो आप बोलेंगे कि वी इस तरफ है, मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड से अंदर है, तो फोर्स की डायरेक्शन निकालने के लिए आप करते हैं we cross B. We इस तरफ है, वी की डायरेक्शन में फिंगर्स करी, मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड से अंदर है, उधर किया तो फोर्स आ रहा है ऊपर की तरफ, तो आप लगा देंगे कि फोर्स लगेगा ऊपर की तरफ, तो ये आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि आपके पास आपने अभी we cross B solve करा है जो कि ऊपर की तरफ आया, पर बाहर चार्ज भी तो है। तो आप जब ये लिखेंगे तो चार्ज जो होता है इलेक्ट्रॉन का माइनस ई होता है और फिर we cross B आएगा, है ना।
वेक्टर में नेगेटिव साइन का मतलब नेगेटिव से गुणा करने का मतलब डायरेक्शन उल्टी हो जाना है, तो ये आंसर नहीं आएगा, इसकी just opposite direction downward answer आएगा, ठीक है। अगर आपके पास ये प्रोटॉन होता इसकी जगह ये प्रोटॉन होता वी वेलोसिटी से ही जा रहा है, बस आपके पास मैग्नेटिक फील्ड वैसा ही है, तो अब की बार जब आप we cross we करेंगे तो फोर्स ऊपर की तरफ आया, और अब की बार क्योंकि प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज है तो डायरेक्शन में कोई फ़र्क नहीं आएगा, तो आपके पास फोर्स इसी डायरेक्शन में आएगा, ठीक है। तो आपका चार्जेस का साइन बदलते ही फोर्स की डायरेक्शन भी बदल रही है। और इसमें याद रखेंगे ये क्यू भी इसके साथ मल्टीप्लाई में, इसको ध्यान रखेंगे, वेक्टर्स में पॉजिटिव नेगेटिव का फर्क पड़ रहा है आपके पास, ठीक है। ऑलराइट, ये था इन्होंने बताया कितना फोर्स लग रहा है। इसको थोड़ा सा एनालाइज करते हैं B Q V sine theta वाले फॉर्मूले को। <coughs> उतारो इसको जल्दी से, छाप लो। यही जो डायरेक्शन है ये फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से भी दी जा सकती है। किससे? जो आप करके आए थे टेंथ क्लास में, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, ठीक है। कई बार पूछ लेते हैं तो उस टाइम पे ज़्यादातर बच्चे क्रॉस प्रोडक्ट को सोल्व करते करते उसकी आदत में रहते हैं, तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल भूल ही जाते हैं क्या है। तो बेसिक तो फ्लेमिंग ही था आपके पास, है ना। तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल क्या बोलता है कि अपने अगर लेफ्ट हैंड की, लेफ्ट हैंड लेना है, लेफ्ट हैंड के अपने थंब, फर्स्ट फिंगर और मिडल फिंगर को इस तरीके से अरेंज करते हैं कि एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर हो, जैसे ऐसा, ये वाला जो इसके भी परपेंडिकुलर है, इसके भी परपेंडिकुलर है, ऐसे ही ये दोनों के परपेंडिकुलर है, ये भी दोनों के परपेंडिकुलर है, ठीक है। इस तरीके से आपने अरेंज कर ली अपने फिंगर्स को लेफ्ट हैंड की, फर्स्ट फिंगर, मिडल फिंगर और थंब को। तो इस तरीके से अरेंज करना है कि फर्स्ट फिंगर को हरदम मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में करना है, मिडल फिंगर को हरदम करंट की डायरेक्शन में करना है, और तो थंब जो होगा वो आपको क्या देगा, फोर्स की डायरेक्शन, ठीक है। <coughs> कैसा आपके पास जो फर्स्ट फिंगर है ये तो आपको करनी है मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, आपको जो मिडल फिंगर है वो करनी है आपको करंट की डायरेक्शन में लेफ्ट हैंड के, और जो थंब है आपके पास वो देगा आपके पास फोर्स। तो इसी वाले को करके देखते हैं। आपके पास इलेक्ट्रॉन इस तरफ जा रहा था और एक क्रॉस में आपके पास मैग्नेटिक फील्ड था, क्रॉस में मैग्नेटिक फील्ड मतलब बोर्ड से अंदर जा रहा है। तो आपने लेफ्ट हैंड लिया, फोर्स की डायरेक्शन निकालनी है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में फर्स्ट फिंगर करनी है, मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड से अंदर जा रहा है तो बोर्ड से अंदर आपने फर्स्ट फिंगर को कर लिया, ठीक है, ओके। फिर आपको करंट की डायरेक्शन में इस उंगली को करना है, तो आपको करंट चाहिए, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है करंट नहीं है। आप सभी को पता है करंट की डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन से उल्टी डायरेक्शन में होती है, तो इसका, इसको आप ऐसे दिखा सकते हैं कि करंट इस तरफ जा रहा है, इलेक्ट्रॉन का उधर जाना मतलब करंट उस साइड जाना है, ठीक है। <coughs> मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में फर्स्ट फिंगर की, करंट की डायरेक्शन में ये उंगली करनी है, तो करंट उस साइड है तो उल्टा कर देंगे इसको, करंट की डायरेक्शन में वे उंगली कर ली तो फोर्स किधर आया, नीचे की साइड, यही आया था डाउनवर्ड, ठीक है।
मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन में फिंगर, करंट की डायरेक्शन में ये वाली फिंगर दिख गई सभी को, ठीक है, ये वाली। तो ये क्या दे रहा है आपके पास? मैग्नेटिक फ़ील्ड। ऐसे ही जैसे प्रोटॉन पे करें, ये प्रोटॉन है, ये क्रॉस प्रोडक्ट है। अब की बार प्रोटॉन जिस डायरेक्शन में जाता है आपको पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन में ही करंट होता है, पता है। मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन में फिंगर करी, करंट की डायरेक्शन में थंब किया तो फोर्स आ रहा है ऊपर की तरफ़, वही आ गया। तो क्रॉस में ना उलझो, अगर माइनस प्लस में ना उलझो तो आप फ्लेमिंग लेफ़्ट हैंड रूल भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, डायरेक्शन निकालने के लिए। लेट्स एनालाइज this formula. ये था आपके पास फ्लेमिंग लेफ़्ट हैंड रूल, कोई भी डायरेक्शन आप निकाल सकते हैं, अप्लाई करना आ जाए तो। <coughs> चलिए यहाँ से देखिए आपके पास अगर चार्ज आपके पास ज़ीरो है, चार्ज ही नहीं है, तो आपके पास इस फॉर्मूले में अगर मैं क्यू को ज़ीरो रख दूँ तो फोर्स कितना? ज़ीरो। मतलब कि अगर कोई बॉडी न्यूट्रल है, जैसे न्यूट्रॉन बोल दिया जाए, न्यूट्रॉन एक मैग्नेटिक फ़ील्ड में एंटर करता है तो what is the force on that, तो आप बोलेंगे न्यूट्रॉन तो न्यूट्रल पार्टिकल है, उस पर कोई चार्ज नहीं होता, चार्ज नहीं है तो उसके पास कोई इलेक्ट्रिक या मैग्नेटिक फ़ील्ड का सवाल ही नहीं उठता। अगर इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फ़ील्ड नहीं है तो सेम टाइप की चीज़ इंटरेक्ट करती थी, सेम तो मैग्नेटिक फ़ील्ड इससे इंटरेक्ट ही नहीं कर पाएगा, तो उस पर कोई फोर्स नहीं लगेगा। तो न्यूट्रल बॉडीज पर फोर्स आपके पास ज़ीरो। सेकंड, अगर चार्ज मूव ही नहीं कर रहा होता, इसकी वेलोसिटी आपके पास ज़ीरो होती। अगर इसकी वेलोसिटी ज़ीरो है तो तब भी इस फॉर्मूले में अगर वेलोसिटी को ज़ीरो रखें तो फोर्स आपके पास ज़ीरो आ रहा है। ये वेलोसिटी ज़ीरो क्या दिखा रहा है? चार्ज आपके पास रेस्ट पे है। इसका मतलब क्या है? रेस्ट पे रखे हुए चार्ज पर मैग्नेटिक फोर्स नहीं लग रहा। इसको कैसे एक्सप्लेन कर रहे थे ये आपको बिल्कुल स्टार्टिंग में बताया था। चार्ज रेस्ट पे है तो रेस्ट वाला चार्ज जो है मैग्नेटिक फ़ील्ड प्रोड्यूस नहीं करता। अगर ये मैग्नेटिक फ़ील्ड प्रोड्यूस नहीं करेगा तो बाहर वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड किसके साथ इंटरेक्ट करेगा? Only the same type of physical quantities can interact. तो इंटरेक्ट नहीं कर पाएगी तो आपके पास फोर्स भी नहीं लगेगा, ठीक है। ऑलराइट, नेक्स्ट इसी के अंदर अगर फ़ील्ड ही नहीं होगा तो ये तो सिंपल सी बात है, फ़ील्ड ही नहीं होगा तो फोर्स ज़ीरो है, इसको तो चलो छोड़ो। अब जो मेन बात आती है वो ये है कि अगर चार्ज पार्टिकल ज़ीरो डिग्री या फिर 180 डिग्री से मैग्नेटिक फ़ील्ड में एंटर किया है, मतलब कि मैग्नेटिक फ़ील्ड भी इसी तरफ, वेलोसिटी भी इसी तरफ, या मैग्नेटिक फ़ील्ड इसी तरफ या वेलोसिटी इस तरफ, इस तरीके से चार्ज पार्टिकल एंटर किया है ज़ीरो या 180 डिग्री से, तो साइन ज़ीरो भी ज़ीरो होता है और साइन 180 भी ज़ीरो होता है, तो उस पर कोई भी फोर्स नहीं लग रहा। इसलिए आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि चार्ज पार्टिकल जो है परपेंडिकुलर कंपोनेंट पे डिपेंड करता है, जो कंपोनेंट फ़ील्ड की ही डायरेक्शन में है उस पर डिपेंड नहीं करता। मतलब कि एक चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फ़ील्ड की ही डायरेक्शन में एंटर कर गया तो ऐसे की ऐसे ही चला जाएगा, कोई फोर्स नहीं लगेगा। जिस वेलोसिटी से आया उसी वेलोसिटी से जाएगा, कोई भी डायरेक्शन वायरेक्शन कुछ भी चेंज नहीं होएगी, तो फोर्स आपके पास <coughs> ज़ीरो होएगा, ठीक है। इसी तरीके से मतलब फ़ील्ड की डायरेक्शन में होना चाहिए, चाहे उस साइड से आए चाहे इस साइड से आए, फ़ील्ड के अलोंग अगर आएगा तो आपके पास नेट फोर्स ज़ीरो होगा। तो नेट फोर्स होने charge particle will be zero if it is moving along the direction of magnetic field, ठीक है। मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन में अगर ये मूव कर रहा है या फिर डायरेक्शन से जस्ट अपोजिट ये मूव कर रहा है तो उस पर कोई फोर्स नहीं लगने वाला है। इंपॉर्टेंट पॉइंट था, ठीक है।
अगर आपके पास थीटा जो है 90 डिग्री हो गया, साइन 90 आपके पास मैक्सिमम होता है, साइन 90 मैक्सिमम होता है, तो उस टाइम पे फोर्स का फॉर्मूला निकल के आएगा क्यू वी बी, और ये आपके पास इस टाइम पर मैक्सिमम फोर्स है जो किसी चार्ज पार्टिकल पर लगेगा जिसका चार्ज वेलोसिटी वगैरह फिक्स है, ठीक है। तो अगर कोई चार्ज, दो चार्ज पार्टिकल है, एक साथ चार्ज रखते हैं, एक सी वेलोसिटी रखते हैं, मैग्नेटिक फील्ड में एंटर कराना है, तो आपसे पूछा जाए कौन सी कंडीशन होगी कि एक पर मैक्सिमम फोर्स लगे, तो उनको 90 डिग्री से एंटर कराए, 90 डिग्री से एंटर कराएँगे तो उस टाइम पे उन पर मैक्सिमम फोर्स लगने वाला है। ऑलराइट, यहाँ से आप वन टेस्ला को डिफाइन कर सकते हैं। जैसे आपके पास यहाँ से आया है, यहाँ से अगर मैं बी निकालना चाहूँ तो this will be equal to F by Q V, इसकी डायमेंशन वगैरह यहाँ से आप निकाल सकते हैं, ठीक है। बी की डायमेंशन निकालना चाहे तो फोर्स की होती है M L T minus two, charge की होती है आपके पास A T current into time, velocity की होती है एल टी माइनस वन, ये आपके पास बनेगा एम, ये टी आपके पास cancel, L T minus two A minus one, L भी cancel, M T minus two A minus one, this is the dimension, ठीक है। एल से एल कैंसिल हो गया, ठीक है। डायमेंशन वगैरह यहाँ से आ जाएगी। आप वन टेस्ला को डिफाइन करना चाहे, इसकी जो यूनिट होती है ये तो वन टेस्ला या फिर one weber per metre square, ये आपके पास मैग्नेटिक फील्ड की यूनिट्स होती है। एक और यूनिट आगे जाके आएगी और स्टेट वगैरह, उसको देखेंगे, ठीक है। ऑलराइट, तो यहाँ से आप इसको वन टेस्ला कब बोलेंगे, जब ऊपर वन न्यूटन का फोर्स है, वन कुलाम का चार्ज है और वन मीटर पर सेकेंड से वो एंटर किया, ठीक है। और इस फॉर्मूले में आपके पास 90 रखा हुआ है, साइन 90, तभी ये फॉर्मूला बना था। तो एक जब कोई एक वन कुलाम का चार्ज किसी मैग्नेटिक फील्ड में परपेंडिकुलरली एंटर करता है एक मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से, तो जब उस, अगर आप उस पर चेक करें कि उस पर अगर फोर्स जो लगने वाला है वो वन न्यूटन का होगा, तो आप बोलेंगे उस टाइम पर वहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितना था, वन टेस्ला का, ठीक है। एक कुलाम का चार्ज एक मीटर पर सेकंड से 90 डिग्री से एंटर किया, अगर उस पर लगने वाला फोर्स वन न्यूटन है तो आप बोलेंगे कि उस टाइम पे मैग्नेटिक फील्ड वन टेस्ला रहा होगा, ठीक है। This is the definition of one tesla. इसमें अब फर्दर आगे चलते हैं। अभी हमने फोर्स देखा है कि कैसे कैसे लग रहा होगा। अब उस फोर्स का इफेक्ट हम देखने जा रहे हैं कि इस फोर्स जो लग रहा है ये परपेंडिकुलर टू बोथ, अच्छा पता है ना सभी को वी क्रॉस बी के परपेंडिकुलर होता है, क्रॉस प्रोडक्ट जो होता है वी के भी परपेंडिकुलर, बी के भी परपेंडिकुलर और दोनों के भी परपेंडिकुलर, ठीक है। जो यहाँ पे जो ये फोर्स लगेगा this will be perpendicular to velocity, perpendicular to magnetic field and perpendicular to both plane containing, plane containing V and B, इन सब के परपेंडिकुलर होगा। एक नंबर में पूछ सकते हैं, ठीक है। यह है ना हमारे पास, <coughs> बी की और बी आउटवर्ड आया है, तो आउटवर्ड इस बी के भी परपेंडिकुलर बनेगा, इस वी के भी परपेंडिकुलर बनेगा और इस बोर्ड के भी परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो ये इसकी डायरेक्शन है। फोर्स की डायरेक्शन निकालना सीख लिया, फोर्स का मैग्नीट्यूड देख लिया। अब इस फोर्स की वजह से चार्ज पार्टिकल्स पर किस तरीके का असर देखने को मिलेगा उस चीज़ को देखने जा रहे हैं हम, ठीक है। मतलब इसका मोशन पैराबोलिक होगा, सर्कुलर होगा या सीधे जाने वाला होगा, किस तरीके का होगा, फोर्स लगेगा, कुछ तो चेंज आएगा, उस चेंज को ऑब्जर्व करने जा रहे हैं। तो <clears throat> एक मूविंग चार्ज को मैग्नेटिक फील्ड में फिर से एंटर कराएँगे और अब की बार असर देखने जा रहे हैं किस तरीके का असर इस पर रहेगा, राइट, ठीक है। सॉरी, let's start. Alright, मान लीजिए कि आपके पास ये मैग्नेटिक फील्ड है, इस डायरेक्शन में बहुत सारी लाइनें हो सकती हैं, इधर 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 इधर, बहुत तरीके से मैग्नेटिक फील्ड है हर जगह। आपके पास एक ऐसा we velocity से एक चार्ज पार्टिकल जिसका चार्ज है क्यू एंट्री मारता है मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, ठीक है। फिर से वही कंपोनेंट इसके बनाएँगे जैसे पीछे किया था हमने। आपके पास फोर्स की डायरेक्शन की वजह से बस मूवमेंट देखने जा रहे हैं, किस तरीके का पाथ ये फॉलो करेगा वो देखने जा रहे हैं। तो आपको पता है जिस तरफ एंगल होता है उस तरफ कोस कंपोनेंट और दूसरी साइड आपके पास साइन कंपोनेंट। इनको बार बार साइन वाइन लिखने की बजाय मैं we one और we to मान लेता हूँ, where V one is the V sine theta and V two is the V cos theta. या आप इसको we x और वी वाई भी मान सकते हैं, X component and Y component. Alright, ठीक है। तो ये वेलोसिटी के दो कंपोनेंट है, एक कंपोनेंट आपका फील्ड की डायरेक्शन में है, एक कंपोनेंट इससे 90 डिग्री की डायरेक्शन में है। कंपोनेंट ऐसे ही बनते हैं आपके पास, किसी भी एंगल से एंटर कराए उसको हरदम आप दो कंपोनेंट्स में रिजोल्व कर सकते हैं, दो परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में, रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स में रिजोल्व करते हैं, ये हमको आता है, ठीक है। Now the thing is, हमको पता है कि जब भी, भी एक वेलोसिटी, मतलब कि चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी दो पार्ट्स में डिवाइड कर दी, अगर इस वेलोसिटी से मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में ही दिख रहा है आपको एंट्री करता है, और आपको अभी भी पीछे देख के आए थे कि जब भी, भी कोई चार्ज पार्टिकल फील्ड की ही डायरेक्शन में एंटर करता है तो वहाँ पर कोई फोर्स नहीं लगता है, ठीक है। और आपको पता है जब 90 डिग्री से एंटर करता है तो उस टाइम पर मैक्सिमम फोर्स लगता है। ओके, तो मैं ना क्या करूँगा, इसका इफेक्ट अलग से स्टडी करूँगा, इसका इफेक्ट अलग से स्टडी करूँगा और दोनों को कंबाइन करके देखेंगे लास्ट में फाइनली चार्ज के मोशन में किस तरीके का फर्क आ रहा है, ठीक है। तो पहले हम इसका, इसका तो पता ही है हमको, सीधा ही जाना है, इसका देखते हैं।
तो अभी अभी बताया था कि इस टाइम पर आपके पास जो है एंगल 90 डिग्री है तो मैक्सिमम फोर्स लगेगा, क्योंकि यहाँ पर थीटा हमारे पास 90 डिग्री है तो जो फोर्स है आपके पास मैक्सिमम होगा, और जिसका फॉर्मूला होता था बी क्यू इंटू में वो वेलोसिटी। वेलोसिटी का नाम हमने we one दिया हुआ है। खाली इस वेलोसिटी को स्टडी कर रहा हूँ, आप इस क्यू को, इस वी को भूल जाइए। अब एक तरीके से ऐसा है, एक Q charge particle V one velocity से इधर एंटर करा, एक Q charge particle V two velocity से इधर एंटर किया, दोनों का मैं अभी अलग अलग इफेक्ट देख रहा हूँ, इसको अभी भूल जाइए, ठीक है। तो ये we one enter कर रहा है 90 डिग्री से, तो उस पर मैक्सिमम फोर्स लगता है। We one की वैल्यू अगर हम लिखें तो ये आपके पास वही आएगा क्यू इंटू में बी इंटू में we one को लिखा we sine theta. तो फिर से आप वेक्टर फॉर्म में इसको लिखेंगे तो फॉर्मूला वही बन गया आपके पास we cross B, ठीक है। अभी करके आए थे, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप बोलेंगे we cross B की डायरेक्शन तो हमको निकालनी आती है। सपोज करो पॉजिटिव चार्ज है तो आप बोलेंगे वी की डायरेक्शन में फिंगर्स करी, वी आपके पास ये है, फिंगर्स करी, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में मोड़नी है, मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ है तो इसको ऐसा कर लो, फिंगर्स को ऐसे करा, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में मोड़ा तो फोर्स किधर लग रहा है, नीचे की तरफ, अंदर की तरफ फोर्स लग रहा है। <coughs> इस चीज़ को, इस अंदर की तरफ फोर्स लगने की वजह से क्या होगा, जो चार्ज इधर भाग रहा था वो इस परपेंडिकुलर कंपोनेंट की वजह से अंदर की तरफ फोर्स लग रहा है तो वो अंदर जाना स्टार्ट कर देगा। जिस तरफ फोर्स होगा चीज़ें उस तरफ मूव करती है। पर ये यहाँ पर आप रियलाइज नहीं कर पा रहे, इसलिए मैं इसको अलग से शो कर रहा हूँ कि कोई charge particle perpendicularly magnetic field में एंटर करता है, उस पर एक फोर्स लगता है, फोर्स वेलोसिटी के परपेंडिकुलर होगा, फोर्स वेलोसिटी के परपेंडिकुलर होगा तो उसका मोशन किस तरीके का रहने वाला है, let's see here. यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, एक चार्ज पार्टिकल परपेंडिकुलर एंटर करा है, परपेंडिकुलर एंट्री करी है, इस चीज़ को स्टडी करना है, ठीक है। <clears throat> Suppose करो मैग्नेटिक फील्ड इस जगह पे डाउनवर्ड ऐसा जा रहा है, ठीक है, हर जगह पे एक चार्ज पार्टिकल परपेंडिकुलरली ऐसे एंटर करता है we velocity से, we, we one velocity से, ठीक है, we one velocity चल रही है। क्रॉस का मतलब है मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड से अंदर जा रहा है, चार्ज पार्टिकल ऐसा जा रहा है बोर्ड के प्लेन में, तो ये प्लेन और ये प्लेन 90 डिग्री का हो गया, मैग्नेटिक फील्ड अंदर और ये बोर्ड के प्लेन में तो 90 डिग्री का एंगल है, ये भी 90 डिग्री था, तो हम 90 डिग्री को स्टडी करने जा रहे हैं। आपने बोला डायरेक्शन निकलेगी we cross B से, है ना, we cross B से निकलेगी तो वेलोसिटी की डायरेक्शन में फिंगर्स करी, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में मोड़ना है, वेलोसिटी उस तरफ, वेलोसिटी की डायरेक्शन में फिंगर करी, मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड से अंदर था, बोर्ड की अंदर की तरफ मोड़ा तो फोर्स किधर आया, ऊपर की तरफ, तो मतलब इस वेलोसिटी पर यहाँ फोर्स इस तरफ लगता है, ये मैंने इधर दिखा दिया, ठीक है। अगर ये चार्ज पार्टिकल यहाँ से एंटर ना किया होता, ये चार्ज पार्टिकल यहाँ से एंटर किया होता, सपोज करो वही we one velocity से 90 डिग्री से, फिर से डायरेक्शन निकालो, वेलोसिटी की डायरेक्शन में फिंगर करी, मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड से अंदर उस तरफ मोड़ा तो फोर्स आया इस साइड, फोर्स आ गया आपके पास इस साइड। अगर ये चार्ज पार्टिकल यहाँ से एंटर किया होता, वेलोसिटी की डायरेक्शन में फिंगर करो, कर्ल करो तो ये आ गया इस साइड। अगर ये चार्ज पार्टिकल ऐसा होता तो वेलोसिटी की डायरेक्शन नीचे की तरफ है, फिंगर करो, मोड़ो तो फोर्स आया उस साइड, फोर्स आया इस साइड। मतलब कि चार्ज पार्टिकल कहीं मूव कर ले, फोर्स एक कॉमन सेंटर की तरफ आ रहा है, फोर्स एक कॉमन सेंटर की तरफ आ रहा है। इसको ऐसा बोलते हैं, मगर ये फोर्स जो है सेंटर की तरफ है, फोर्स जो है सेंटर की तरफ है। सेंटर की तरफ लगने वाले फोर्स को ही क्या बोलते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स, है ना, क्या बोलते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स। तो जब भी सेंट्रीपिटल फोर्स होता है तो चीज़ें सर्कल में मूव करने लग जाती है। तो एक्चुअली में ये चार्ज पार्टिकल इस फोर्स की वजह से अपनी डायरेक्शन, ये सीधा जा रहा था, फोर्स लगा सेंटर की तरफ तो इसकी वजह से अपनी डायरेक्शन मोड़ता है। ये यहाँ पहुँचता है, यहाँ पहुँचने पे हम देख रहे हैं कि फोर्स इस तरफ लग रहा है, इसकी वजह से ये डायरेक्शन यहाँ मोड़ेगा। यहाँ पहुँचने के बाद फोर्स सेंटर की तरफ है, ये रहा, इसकी वजह से ये फिर डायरेक्शन मोड़ेगा और इस तरीके से ये एक सर्कुलर पाथ में मूव करना स्टार्ट कर देगा। ठीक है, क्यों मूव करना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि सेंटर की तरफ एक फोर्स लग रहा है। बात समझ में आई? तो जब भी, भी एक चार्ज पार्टिकल 90 डिग्री से एंटर करेगा मैग्नेटिक फील्ड में तो वो बिल्कुल प्योर सर्कल में वही की वही घूमने लग जाएगा। ठीक है, दोबारा से एक चार्ज पार्टिकल नोट डाउन कर लेना, एक चार्ज पार्टिकल जब भी, भी परपेंडिकुलरली एंटर करेगा मैग्नेटिक फील्ड में, बस ओनली परपेंडिकुलरली, और किसी एंगल की बात नहीं कर रहे, 90 डिग्री से, 90 डिग्री से अगर चार्ज पार्टिकल एंटर किया तो वहीं पर सर्कल में घूमना स्टार्ट कर देगा। क्यों घूमना स्टार्ट कर देगा? क्योंकि उस पर एक फोर्स लग रहा है उसके सेंटर की तरफ, और सेंटर की तरफ जब भी फोर्स होता है तो उसको सेंट्रीपिटल फोर्स बोलते हैं। तो ये इस सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से सर्कल में घूम रहा है। कुछ कैलकुलेशंस करते हैं, सेंटर की तरफ जो फोर्स लग रहा है वो मैग्नेटिक फोर्स है, ठीक है, और आप सभी को पता है सेंट्रीपिटल फोर्स को M V square by R से दिखाते हैं। यहाँ पे वेलोसिटी का नाम हमने we one रखा हुआ है फिलहाल, पर अगर इस, इस केस को स्टडी कर रहे हैं हम इसलिए we one ले रहे हैं, अदरवाइज आपके पास प्योरली 90 डिग्री से ही एंटर किया होता है। इसमें तो ये और ये केस भी आने वाला है, इसलिए we one ले लिया मैंने। अगर प्योरली 90 डिग्री से ही एंटर किया होता तो इसको खाली वी लिखता मैं, ठीक है। अभी के लिए we one लेके चल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे दोनों का इफेक्ट देखना है। तो M V one square will be equal, ये सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला होता है, कौन प्रोवाइड कर रहा है, मैग्नेटिक फोर्स। मैग्नेटिक फोर्स का फॉर्मूला क्या है, क्यू वी वी। वी कौन है हमारे पास, we one के बराबर। यहाँ से एक वेलोसिटी से एक वेलोसिटी कटती है, अगर आप वेलोसिटी निकालना चाह रहे हैं तो ये आएगा आपके पास B Q R by M, ठीक है, ये आया B Q R by M. Alright, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दो चार्ज पार्टिकल है, मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करते हैं, ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड में जाने के बाद वेलोसिटी पूछ ले या रेडियस पूछ ले, तो यहाँ से रेडियस भी आ सकती है। वेलोसिटी दे दे, जैसे यहाँ से रेडियस निकाल सकते हैं, वो क्या होगा, एम इंटू में velocity divided by B Q, है ना।
<coughs> आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि एक चार्ज पार्टिकल 90 डिग्री से एंटर किया तो वो अब हमको पता है सर्कल बनाएगा, पर कितनी रेडियस का सर्कल बनाएगा? तो वो है ना आपके पास एक क्वेश्चन नहीं, ऐसा दो चार्ज पार्टिकल दे देंगे। सपोज करो एक इलेक्ट्रॉन मूव करता है, एक प्रोटॉन मूव करा, we same velocity से एंटर कर गए, तो कौन सा बड़ी रेडियस का सर्कल बनाएगा? ठीक है, ओके। तो है ना ये डिपेंड करता है आपके पास, अगर वेलोसिटी सेम है तो ये डिपेंड करता है चार्ज बाई मास रेशियो पे, एम बाई क्यू कह लो या फिर क्यू बाई एम कह लो, रेशियो तो ठीक है। तो ये चार्ज बाई मास रेशियो बोला जाता है, चार्ज बाई मास, चार्ज के डिवाइड में मास रेशियो लिखा है। चार्ज बाई मास रेशियो अगर किसी की सेम है और अगर वेलोसिटी भी सेम है तो वो इक्वल रेडियस का क्या बनाएँगे, सर्कल। तो आपको जैसे क्वेश्चन दे दिया कि आपके पास एक प्रोटॉन जो है वो we we velocity से एंटर किया है ना, और एक आपके पास प्रोटियम है वो भी वी वेलोसिटी से एंटर करा, तो कौन ज़्यादा रेडियस का सर्कल बनाएगा? तो आपको देखा वेलोसिटी तो सेम है, आपने देखा वेलोसिटी सेम है, मैग्नेटिक फील्ड में भी एक ही एंटर में कर रहे हैं, तो अब सारी बात आती है चार्ज बाई मास रेशियो पे। आपको पता है कि इसका जो चार्ज है वो वन होता है, अगर मास भी इसका मैं वन लूँ तो प्रोटियम का भी चार्ज वन होता है, मास वन होता है, प्रोटॉन ही होता है ये भी। तो चार्ज बाय रेशियो उसकी बराबर है, तो वो इक्वल रेडियस का सर्कल बनाएँगे दोनों, बिल्कुल दोनों सेम सेम, ठीक है। दोनों पॉजिटिव चार्ज है तो दोनों का डायरेक्शन भी सेम रहने वाली है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव होता था पॉजिटिव। जैसे कि अगर मैं अल्फा पार्टिकल की बात करूँ, अल्फा पार्टिकल पे चार्ज दो होता है, मास चार होता है। और मैं ड्यूटीरियम की बात करूँ तो ड्यूटीरियम पे आपके पास चार्ज वन होता है, मास दो होता है। इसकी चार्ज बाई मास रेशियो की बात करूँ तो ये होगा फोर बाई टू, मतलब कि two by four is equal to one by two, charge दो मास इतना। इसकी चार्ज बाई मास रेशियो की बात करूँ तो ये भी है वन बाई टू। तो अगर एक ड्यूटीरियम और एक अल्फा पार्टिकल एंटर करता है सेम वेलोसिटी से सेम मैग्नेटिक फील्ड में, तो उनका जो सर्कल बनेगा वो सेम रेडियस का बनने वाला है। तो इस तरीके से आप है ना ये क्वेश्चन करेंगे, अभी मैं न्यूमेरिकल्स पे नहीं जा रहा, न्यूमेरिकल बाद में करेंगे, बट आपको बता दूं, नोट डाउन कर लेना, एक क्वेश्चन यहाँ से लगभग हर साल देखा जाता है वन मार्क्स में, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ से हर साल वन मार्क्स में देखा जाता है, जस्ट ऑन द फॉर्मूला कि आपके पास सेंटीपिटल फोर्स प्रोवाइड किया जाता है मैग्नेटिक फोर्स के जरिए, ठीक है। <coughs> बस आपको एक फॉर्मूला पता होना चाहिए, M V square by R is equal to force, और इसी से डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें निकालेंगे जो जो पूछी जाएगी, रेडियस वगैरह, वेलोसिटी वगैरह, एंगुलर फ्रीक्वेंसी, टाइम पीरियड वगैरह, ठीक है। वो यही से निकलता है इसी फॉर्मूले से। तो इस फॉर्मूले पे हर साल एक नंबर में एक न्यूमेरिकल दिखता है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, ठीक है।
जो ये we one है, we one किसके बराबर है, we sine theta के बराबर है, ठीक है, इस केस में, ठीक है। अभी साइन थीटा क्यों ले रहे हैं, बाकी आपके पास 90 डिग्री सेंटर कर गया तो साइन 91 ही हो जाने वाला है। ओके, अगर मैं बात करूँ एंगुलर फ्रीक्वेंसी की या एंगुलर वेलोसिटी की, एंगुलर वेलोसिटी या एंगुलर फ्रीक्वेंसी जो होती है आपके पास, ओमेगा से इसको डिनोट करते हैं, ओमेगा से इसको डिनोट करते हैं, और इसका फॉर्मूला होता है पर वेलोसिटी का perpendicular component divided by perpendicular distance, ठीक है। ये आपके पास we one है, यहाँ पर डिस्टेंस है आर रेडियस के बराबर, we one की वैल्यू है आपके पास B Q R divided by M, और नीचे एक आर और आएगा, आर से आर कैंसिल आ गया, तो ओमेगा आया आपके पास B Q by M. Angular frequency क्या होती है आपके पास, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या होती है, एक चक्कर काटने में कितना टाइम ले रही है, या ठीक है, ये तो बताइए आपको। तो ये आपके पास B Q by M, time नहीं ले रही, टाइम तो टाइम पीरियड हो जाता है, सॉरी। तो ये आपके पास angular velocity, rate of change of angular displacement, okay. ये भी आपका क्यू बाई एम रेशियो पे डिपेंड करता है, उसी पे डिपेंड करता है, ठीक है। इसके बाद बात करें अगर आपके पास एंगुलर फ्रीक्वेंसी की, या बोल ले फ्रीक्वेंसी की, इसकी फ्रीक्वेंसी को न्यू से डिनोट करते हैं, और आपने एक ओमेगा का फॉर्मूला पढ़ा है टू पाई न्यू, तो यहाँ से न्यू होता है आपके पास ओमेगा बाई टू पाई, तो बस जस्ट फॉर्मूला आपके पास B Q by two pi M बनेगा, इसमें ओमेगा की वैल्यू रख दी, ठीक है। आपसे पूछ ले टाइम पीरियड जो कि इंपॉर्टेंट है, मेन जो क्वेश्चन बनते हैं वो बनता है टाइम पीरियड पर, आपके पास रेडियस पे और वेलोसिटी पे, ठीक है, इन चीज़ों पे बनता है। तो टाइम पीरियड टी की बात करूं अगर मैं, टाइम पीरियड टी, ये फ्रीक्वेंसी का उल्टा होता है, ये निकल के आएगा आपके पास two pi M by B Q, इसका उल्टा, फ्रीक्वेंसी का उल्टा, टू पाई एम उल्टा चला, ऊपर चला गया, बी क्यू नीचे आ गया। ये मैं देख लेता हूँ वीडियो चल रही है नहीं, राइट। हमारे पास टाइम पीरियड का फॉर्मूला आता है T is equal to two pi M by B Q. इस टाइम पीरियड को और इस वेलोसिटी को जस्ट हम अगर, अ, देखना चाहें, हाँ सॉरी, टाइम पीरियड को अगर देखना चाहे तो देखो टाइम पीरियड है वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता, और अगर <clears throat> time period जो है it does not depend on velocity, time period जो है वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता, it only depends charge by mass ratio. इसका मतलब आपके पास अगर charge by mass ratio same है तो ये इक्वल टाइम में सर्कल कंप्लीट करके आएंगे। हाँ, रेडियस वेलोसिटी पे डिपेंड करती है, वेलोसिटी ज़्यादा होगी कम होगी उस हिसाब से आपके पास रेडियस अलग अलग बनेगी आपके पास, ठीक है। वेलोसिटी सेम होगी तो ये भी चार्ज बाय मास रेशियो से डिपेंड करता है, पर अगर वेलोसिटी आपके पास डिफरेंट डिफरेंट है, डिफरेंट डिफरेंट वेलोसिटी से कोई चार्ज पार्टिकल एंटर करता है तो रेडियस अलग अलग होगी। इस चीज़ का यूज़ हम करते थे साइक्लोट्रॉन के अंदर। साइक्लोट्रॉन इस साल आपका सिलेबस से हटा दिया है तो उसको डिस्कस नहीं करेंगे, वरना इसका डिस्कस साइक्लोट्रॉन में होता था कि चार्ज पार्टिकल हर बार ज़्यादा वेलोसिटी से आता था, हाँ, ज़्यादा वेलोसिटी से आता था वो ज़्यादा रेडियस का सर्कल कवर करता था, क्योंकि वेलोसिटी ज़्यादा रेडियस ज़्यादा।
पर क्योंकि टाइम पीरियड वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता तो वो कितनी भी ज़्यादा वेलोसिटी से एंटर करे, कितना भी बड़ा रेडियस ले आए, क्योंकि चार्ज तो सेम ही होता था, एक ही चार्ज को बार बार स्पीड दे दे के घुमा रहे होते थे तो उसकी रेडियस बढ़ रही होती थी, पर वो टाइम उतना ही ले रहा होता था निकलने के लिए, क्योंकि time period does not depend on velocity ठीक है? तो जब तक चार्ज बाई मास रेशियो आपके पास सेम है, ये सेम टाइम में सर्कल कवर करके आएँगे दोनों चार्ज पार्टिकल ठीक है? चाहे किसी की रेडियस बड़ी हो, चाहे किसी की रेडियस छोटी हो, ज़्यादा रेडियस वाला ज़्यादा फास्ट चल रहा होगा, कम रेडियस वाला स्लो चल रहा होगा, पर टाइम उतना ही लेंगे निकलने के लिए। ये साइक्लोट्रॉन को पढ़ने के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला था आपके पास साइक्लोट्रॉन को पढ़ने के लिए, बट अब साइक्लोट्रॉन आपका सिलेबस में नहीं है इस साल के लिए, तो अभी उसको डिस्कस नहीं करेंगे, आने वाले सालों में उसको डिस्कस कर देंगे, ठीक है? नेक्स्ट सेशन में उसको डिस्कस कर देंगे। ऑलराइट, ये था आपके पास मैग्नेटिक फ़ील्ड में जब परपेंडिकुलरली एंटर करा कोई चार्ज पार्टिकल, उसका फॉर्मूला। जब भी, भी आपको बोला जाए परपेंडिकुलर एंटर किया तो पता है सर्कल में घूमेगा, सर्कल में घूमेगा तो जस्ट आपको एक फॉर्मूला लगाना है, centripetal force is equal to magnetic force. Magnetic force होता है बी क्यू वी और सेंट्रीपिटल फोर्स होता है M V square by R. V one V one कुछ नहीं रहेगा उस टाइम पे, तो 90 से ही एंटर किया है ये बोला गया आपको, ठीक है। तो ये पता चल गया सर्कल में घूमेगा, सर्कल में घूमेगा। तो जो ये चार्ज पार्टिकल we enter करा था, इसके इस परपेंडिकुलर कंपोनेंट की वजह से ये सर्कल में मूव करेगा। सर्कल में मूव करने का मतलब है किस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में फोर्स होगा उस साइड। तो फोर्स आपके पास हमने निकाला था, इसमें नीचे की तरफ है, तो ये चार्ज पार्टिकल यहाँ से ऐसा इधर जो जा रहा था, यहाँ जाने के बजाय ये ऐसा सर्कल में कवर करना स्टार्ट करेगा। ये चार्ज पार्टिकल उधर भाग रहा था, उधर ना जाने के बजाय यहीं से ऐसा अंदर जा रहा है, ये यहीं से ऐसा अंदर जाएगा और सर्कल कवर करना स्टार्ट करेगा, यहीं से अंदर जाना स्टार्ट करेगा और सर्कल कवर करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। बोर्ड के अंदर जाएगा फिर बाहर आएगा, बोर्ड के अंदर जाएगा फिर बाहर जाएगा। अगर इसका 90 डिग्री वाला कंपोनेंट है ओनली, अगर ये ये होता तो ये यहीं पे सर्कल में घूमता रहता, ठीक है, अगर 90 से इंटर किया होता। पर ये वाला कंपोनेंट भी तो है, ऑलराइट, ये वाला कंपोनेंट भी है, मैं इसको रब कर रहा हूँ, उतार लेना। <coughs> उसकी वजह से क्या होगा आपके पास, आप सभी को पता है कि जो v cos theta है, जो v2 जो मैंने लिखा है v2 is equal to ये v cos theta जो है, ये v2 जो है ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, v2 is the parallel to the magnetic field direction, दोनों की डायरेक्शन सेम है, v2 इस तरफ है, मैग्नेटिक फील्ड भी इस तरफ है, तो इस पर फोर्स ही नहीं लगेगा, क्योंकि फॉर्मूला होता है B Q V sine theta, sine theta zero करेंगे तो फोर्स जीरो हो जाएगा, और ये देख चुके हैं हम। अगर फोर्स ही नहीं लगेगा तो इस टाइम वेलोसिटी चेंज ही नहीं होएगी इस तरफ की। वेलोसिटी तो तब चेंज होगी ना जब कोई फोर्स ने इधर उधर घुमा फिरा दिया होगा या धक्का दे दिया होगा, पुश कर दिया होगा, पुल कर दिया होगा, वेलोसिटी तो तब चेंज होगी। जब तक external force zero, body uniform motion में रहती है, जिस वेलोसिटी से वो चल रही है उसी वेलोसिटी से रहेगी, न्यूटन फर्स्ट लॉ।
ठीक है? तो इस वेलोसिटी की वजह से ये सीधा चलेगा, इसको इसको कोई दिक्कत नहीं। इस वेलोसिटी की वजह से, वेलोसिटी के परपेंडिकुलर कंपोनेंट की वजह से सर्कल में घूम रहा है, ये वाला इसको आगे धक्का दे रहा है, तो ये सर्कल में भी घूम रहा है, आगे भी जा रहा है, सर्कल में भी घूम रहा है, आगे भी जा रहा है। तो ऐसा तो स्प्रिंग जैसा मोशन हो गया ना, स्प्रिंग में सर्कल भी होता है, आगे भी चल रहा होता है, सर्कल भी होता है, आगे भी चल रहा होता है, इसको बोलते हैं हेलिकल मोशन। तो जब मैं कंबाइन इफेक्ट देखूँगा इसका और इसका, इसकी वजह से सर्कल में मूव कर रहा था, किस टाइप का सर्कल अंदर जा रहा था, ऐसा घूम रहा था, तो हेलिकल मोशन होएगा, सर्कल में भी घूमेगा आगे भी जाएगा, सर्कल में भी घूमेगा आगे भी जाएगा, as magnetic field at its axis. Magnetic field बिल्कुल बीच से है और ये उसके चारों तरफ ऐसा घूम रहा है, ठीक है, अंदर जा रहा है बाहर आ रहा है, अंदर जा रहा है बाहर आ रहा है। तो पाथ कैसा हुआ, हेलिकल पाथ, ठीक है, पाथ कैसा हुआ, हेलिकल पाथ। तो जब भी, भी चार्ज पार्टिकल किसी एंगल थीटा से एंटर करता है तो पाथ होगा हेलिकल। अगर charge particle theta is equal to zero degree से एंटर करता है तो पाथ होगा जैसा आया है वैसा का वैसा। अगर पार्टिकल 90 डिग्री से एंटर करता है तो पाथ होगा आपके पास सर्कुलर। 90 डिग्री से एंटर किया तो वही प्योर सर्कुलर मोशन, 0 डिग्री से एंटर किया तो कोई फोर्स ही नहीं लग रहा, जैसा आया वैसा चला जाएगा। अगर और कोई एंगल ले लिया आपने 180 पर भी आपके पास स्ट्रेट लाइन ही है, ये भी डिस्कस हो गया था। अगर आपने इनके अलावा कोई एंगल ले लिया तो पाथ कैसा होगा आपके पास, हेलिकल पाथ, ठीक है, हेलिकल पाथ, स्प्रिंग जैसा मोशन। क्लियर है, ठीक है, आपको पाथ मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। एक चीज़ और इसमें मैं बता देता हूँ, पिच ऑफ the helix निकाल लेते हैं, ठीक है। पिच ऑफ the helix, इस हेलिक्स की पिच, पिच किसको बोलते हैं? देखो एक बार पिच को समझाने के लिए मैं आपको स्क्रू गेज याद दिलाता हूँ। इलेवेंथ क्लास में प्रैक्टिकल हमने किया है। स्क्रू गेज होता था जो आपके पास कम डिस्टेंस मेजर करने के लिए यूज़ होता था, छोटी सी थिकनेस मेजर करने के लिए यूज़ हो रहा था वायर वगैरह की, ठीक है। उसमें आप क्या करते थे, उसमें एक मेन स्केल होता था, एक सर्कुलर स्केल होता था। मेन स्केल जैसे यहाँ लगा है, ये सर्कुलर होता था। आप क्या करते थे, सर्कुलर लीस्ट काउंट उसका निकालना होता था आपको। लीस्ट काउंट निकालने, लीस्ट काउंट किसको बोलते हैं, ये कि कोई स्केल आपका कम से कम कितना मेजर कर सकता है, ठीक है। तो उसको मेजर करने के लिए आप क्या करते थे, सर्कुलर स्केल को रोटेट करते थे। इसको रोटेट करने की वजह से थोड़ा सा आगे सरकता जाता था, लीनियर मोशन। आप रोटेट कर रहे हो और ये लीनियर मोशन ले रहा था, तो कितना रोटेट करने से कितना आगे चला गया उसी को बोला जाता था इसकी पिच, है ना। कितनी number of circular scale division देने से कितनी मेन स्केल डिवीजन आ गई, इसी को बोलते थे पिच, है ना। तो पिच कैसे कैलकुलेट कर रहे हो? इसको रोटेट कराया और ये आगे सरक गया, तो कितना आगे सरक गया एक बार रोटेट करने से उसको पिच बोला जा रहा था, ठीक है। इसी चीज़ को यहाँ पे देखते हैं कि आपके पास हेलिकल पाथ में देखो ऐसा सर्कल में भी घूम रहा है और आगे भी जा रहा है, सर्कुलर में भी घूम रहा है और आगे भी जा रहा है। तो एक बार सर्कल में घूमने में इसको लगता है टी टाइम, टाइम पीरियड जितना टाइम पीरियड ही तो निकाला था हमने, एक पूरा चक्कर काटने में जो टाइम लगता है उसको टाइम पीरियड बोलते हैं, है ना। इतने टाइम में ये कुछ आगे भी सरक जाता है, ठीक है। तो पिच किसको बोलते हैं कि जो ये charge particle circular path follow कर रहा है उसमें लगने वाले टाइम में ये कितना और आगे डिस्टेंस ट्रेवल कर लेता है, कितना आगे सरक गया, उस डिस्टेंस को बोला जाता है पिच, ठीक है। तो सपोज करो इस टी टाइम में ये कुछ डी डिस्टेंस आगे सरक गया, अगर मैं इस डी डिस्टेंस को निकालूँ तो यही आपके पास पिच होगा। और क्योंकि ये एक लीनियर डिस्टेंस है, आगे की बात कर रहे हैं, तो डिस्टेंस का फॉर्मूला सिंपल सा आपके पास होता है स्पीड इनटू टाइम, टाइम होगा यहाँ पे टाइम पीरियड के बराबर। टाइम होगा आपके पास टाइम पीरियड के बराबर। भाई कौन सा टाइम लिया है जो ये सर्कल पूरा करने में ले रहा था, वो उतने टाइम में देख रहे हो। अच्छा, इस तरफ आगे की तरफ कौन सी वेलोसिटी की वजह से जा रहा था, ये कितना आगे सरक गया। अगर आगे, अगर खाली ये परपेंडिकुलर वेलोसिटी होती तो ये यहीं पे सर्कल में घूमता रहता, आगे जाता ही नहीं। आगे किस वजह से जा रहा था, इस we cos theta की वजह से ये आगे जा रहा था। तो वेलोसिटी कौन सी यूज होएगी आपके पास, we cos theta, क्योंकि यही आगे ले जाने में यूज हो रही है, इनटू में टाइम पीरियड। तो फॉर्मूला आपके पास we cos theta को आप we to भी लिख सकते हैं, और टाइम पीरियड का फॉर्मूला था आपके पास two pi M by B cube, ठीक है। We cos theta into में two pi M by B cube. This will be the pitch of helix. That's all for moving charge in magnetic field. कैसा कैसा पाथ फॉलो करेगा, अगर जीरो डिग्री से या वन एट्टी से एंटर करता है तो जैसा आया है वैसा का वैसा रहेगा, अगर नाइन्टी डिग्री से आया तो सर्कुलर पाथ होगा, और अगर <coughs> किसी और एंगल से आया तो आपके पास हेलिकल पाथ होगा, स्प्रिंग जैसा पाथ होगा, ठीक है। यहाँ पर एक बड़ा सा और इम्पोर्टेंट सा क्वेश्चन बनता है, वो क्वेश्चन मैं डिस्कस कर देता हूँ कि आपको बोला गया कि एक चार्ज पार्टिकल है 90 डिग्री से मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता है। तो आपको पता है कि चार्ज पार्टिकल जब भी, भी 90 डिग्री से मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करेगा तो वो ऐसा सर्कल में घूमना स्टार्ट कर देता है, अगर इस तरीके से वेलोसिटी से आया है, है ना। अभी भी किया तो जब वो सर्कल में मूव करता है तो आपको पता है कि फोर्स जो होता है वो सेंटर की तरफ होता है, अभी अभी डिस्कस किया था। तो वेलोसिटी ये फोर्स, ये वेलोसिटी और फोर्स के बीच में बनना है नब्बे डिग्री का एंगल, या बोल लो डिस्प्लेसमेंट और फोर्स के बीच में बनना है नब्बे डिग्री का एंगल। तो अगर आप वर्क डन की बात करें जो कि होता है F dot D S, force into displacement, ये तो कोस नाइन्टी आएगा तो फोर्स आ गया आपके पास जीरो, सॉरी वर्क डन हो गया आपके पास जीरो। तो जब भी, भी एक चार्ज पार्टिकल 90 डिग्री से मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता है तो उस पर कोई भी वर्क डन नहीं होता। वर्क डन कितना होगा, जीरो। आपको बड़ा सा क्वेश्चन कुछ भी दे देंगे, अल्टीमेटली आपके पास वर्क डन जब पूछेंगे तो आप चेक करेंगे, बड़ा सा आपको देख के क्वेश्चन को ये लगेगा कि भाई बड़ी इसी दिक्कत है, सोल्व नहीं हो पाएगा, पर लास्ट में आपको वन मार्क्स में देंगे ऐसा, तो आप देखेंगे कि भाई परपेंडिकुलरली एंटर कर रहा है, परपेंडिकुलर एंटर करता है तो चार्ज सर्कल में मूव करता है, तो वर्क डन आपके पास जीरो आएगा। क्लियर है? अगर वर्क डन जीरो आ गया मतलब कि कोई एनर्जी का लॉस ही नहीं हो रहा, चार्ज पार्टिकल पे कोई एनर्जी खर्च नहीं हो रही। अगर चार्ज पार्टिकल पे कोई एनर्जी खर्च नहीं हो रही है तो मैग्नेटिक फील्ड वेलोसिटी चेंज नहीं, स्पीड चेंज नहीं कर सकता। ठीक है, जैसा एंटर किया स्पीड भाई अगर चेंज होती तो मतलब काइनेटिक एनर्जी चेंज हो रही है, पर एनर्जी तो जीरो आ रही है हमारे पास, वर्क डन ही तो एनर्जी की कैलकुलेशन होती है। तो ना आपके पास मैग्नेटिक फील्ड एक चार्ज पार्टिकल की स्पीड को चेंज नहीं कर सकता, स्पीड को चेंज नहीं कर सकता, याद रखेंगे, स्पीड को चेंज नहीं कर सकता मैग्नेटिक फील्ड, क्योंकि वो वर्क डन ही जीरो करता है, और अगर वर्क डन जीरो है मतलब एनर्जी नहीं दे रहा, एनर्जी नहीं दे रहा तो काइनेटिक एनर्जी कहाँ से आ जाएगी, एनर्जी क्रिएट तो हो नहीं सकती। ठीक है, तो मैग्नेटिक फील्ड एक चार्ज पार्टिकल की स्पीड चेंज नहीं कर सकता, वेलोसिटी चेंज कर सकता है, वेलोसिटी तो चेंज हो रही है, वेलोसिटी चेंज हो जाती है डायरेक्शन चेंज होते ही। हाँ, मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी जिसको स्पीड बोलते हैं वो चेंज नहीं होएगा। पचास से एंटर किया है पचास से ही रहेगा, बस डायरेक्शन चेंज होती रहेगी। सर्कल में हर पॉइंट पे डायरेक्शन चेंज होती है, सर्कल को एक्सेलरेटेड मोशन बोलते हैं। तो स्पीड चेंज नहीं होएगी, वेलोसिटी चेंज होएगी। ठीक है, वेलोसिटी को चेंज कर देगा, वेलोसिटी को चेंज कर देगा, क्यों चेंज कर देगा? क्योंकि डायरेक्शन चेंज करता है सर्कल में घुमाने के लिए, डायरेक्शन चेंज तो वेलोसिटी चेंज, बट वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड जिसको स्पीड बोलते हैं that will not be change. ठीक है, <clears throat> तो ये था आपके वेलोसिटी चेंज नहीं होएगी तो काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं होएगी, ना कोई पोटेंशियल एनर्जी चेंज होएगी, ठीक है, ना मोमेंटम चेंज होगा। वेलोसिटी चेंज नहीं हुई तो मोमेंटम भी चेंज नहीं होएगा। क्या चेंज नहीं होगा? Momentum does not change, momentum भी चेंज नहीं होगा, एनर्जी भी चेंज नहीं होगी। ठीक है, ना मोमेंटम ना स्पीड ना एनर्जी कुछ चेंज नहीं होगी, तो मैग्नेटिक फील्ड में इन सब में किसी में भी चेंज नहीं आएगा। वन मार्क्स में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे इसी में आपके पास अगर मैं कंपेयर करूँ इसको इलेक्ट्रिक फील्ड से, if I will compare it electric field, तो इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर कोई चार्ज पार्टिकल रखा है पॉजिटिव, तो आपको पता है कि पॉजिटिव चार्ज पर फील्ड की ही डायरेक्शन में फोर्स लगता है, फील्ड की ही डायरेक्शन में फोर्स लगता है तो चार्ज पार्टिकल को उसी तरफ धक्का दे दिया जिस तरफ वो जा रहा था, तो उसकी वेलोसिटी बढ़ जाएगी। <coughs> भाई एक पॉजिटिव चार्ज उधर जा रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड ने उधर ही धक्का दे दिया, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड तो फोर्स की उसी डायरेक्शन में लगाता है पॉजिटिव चार्ज पर जिस तरफ फील्ड होता है, उसी तरफ धक्का दे दिया तो स्पीड बढ़ गई। भाई आपको पीछे से कोई पुश करेगा तो स्पीड बढ़ जाएगी, स्पीड बढ़ गई तो एनर्जी बढ़ गई, काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई, एनर्जी और वेलोसिटी चेंज होगी तो मोमेंटम चेंज होगी। तो जो आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड है ये मोमेंटम, एनर्जी, वेलोसिटी या स्पीड बोल लो, इन सबको चेंज कर सकता है।
पर मैग्नेटिक फ़ील्ड नहीं चेंज कर सकता। ठीक है, ये electric field accelerate decelerate charge particle को सब कुछ कर सकता है। ये एसेलरेटेड मोशन में ला सकता है, पर स्पीड चेंज नहीं कर सकता, ठीक है। Accelerated in the sense circle में घुमा सकता है, बस स्पीड चेंज नहीं कर सकता। तो ये इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इन सबको चेंज कर सकता है, मैग्नेटिक फ़ील्ड इन सबको चेंज नहीं कर सकता है, ठीक है। ये था आपके पास चार्जेस जब आपके पास एक मैग्नेटिक फ़ील्ड में एंटर कर जाते हैं। एक बार मैं रिफिल कर लेता हूँ, फिर आगे आते हैं।